हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ वैसे सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे श्रीलंका और न्यूजीलैंड के बीच जो पहला T20 Match खेला जाएगा, इसको कवर कर रहे हैं दोस्तों। तो आज के मैच में किस प्रकार आप लोग अपना ग्यारह प्लेयर का fantasyteam सिलेक्शन कर पाओगे, कौन से प्लेयर आप लोग अपनी स्मॉल लीग की टीम में लेकर चलोगे, कौन से प्लेयर्स को अपनी ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो और ग्रैंड लीग के अंदर आपके लिए ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में कौन से प्लेयर जा सकते हैं, इवन आप लोग अपनी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में कौन से प्लेयर्स को ट्राई कर सकते हो, चाहे वो आपकी स्मॉल लीग की टीम की बात हो या फिर दोस्तों बात हो ग्रैंड लीग की टीम की, सारी चीज़ें डिटेल में कवर करेंगे। आज के मैच के पिच रिपोर्ट किस प्रकार की भाई, बैटिंग सरफेस विकेट है, बॉलिंग सरफेस विकेट है, कितने रन्स बन सकते हैं, मतलब एवरेज स्कोर कितना हो सकता है, फास्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी या फिर भैया स्पिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, एक एक चीज़ डिटेल में कवर की जाएगी, तो वीडियो पूरा देखेगा, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको मिस नहीं करनी है। एक चीज़ बता दो, देखो श्रीलंका न्यूजीलैंड दोनों टीम्स ऑलमोस्ट आपको इक्वल टीम्स दिखेगी। इक्वल का मतलब कि भाई आपको स्ट्रॉन्ग, अगर मैं बात करूँ तो दोनों टीम्स इक्वली स्ट्रॉन्ग दिखेगी, मतलब न्यूजीलैंड के पास में भी उतने कुछ खास बड़े प्लेयर्स आपको यहाँ पे खेलते हुए नहीं दिखने वाले, तो ये मत मानिएगा कि न्यूजीलैंड एक तरफा आपको फेवरेट देखने को मिलने वाली है, ठीक है। श्रीलंका की टीम न्यूजीलैंड की टीम दोनों ऑलमोस्ट आपको बराबरी की टीम यहाँ पे देखने को मिलने वाले, तो काफ़ी बढ़िया ये मैच खेला जाएगा। अपना मेन फोकस है कौन से ग्यारह प्लेयर्स रखेंगे, कैप्टन वाइस कैप्टन बेस्ट कौन हो सकता है, ट्रम्प कार्ड में किसको ट्राई कर सकते हो, ये सारी चीज़ें एक एक करके बढ़िया तरीके से कवर करेंगे। तो पूरा वीडियो देखिए, कोई कंफ्यूजन आपको नहीं बचेगा भाई इस चीज़ की मेरी पूरी गारंटी है। बाकी आप लोग अपने हिसाब से फिर जो भी प्लेयर अपनी टीम में रखना चाहो रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर से रिपीट कर दूँ, श्रीलंका न्यूजीलैंड के बीच ये पहला T20 Match खेला जाएगा। तो वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोज़ आपको मिस नहीं करने। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपना प्यार और समर्थन जरूर से बनाए रखिएगा। टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े हो भाई, बहुत कुछ मिस कर रहे हो, Telegram Channel आपको जरूर ज्वाइन करना है। इसी वीडियो के comment सेक्शन में जाइए, आपको सबसे ऊपर टॉप में एक पिन comment मिल जाएगा जो कि अभी आप लोग स्क्रीन पे देख पाओगे। ये वाला लिंक आपको मिलेगा comment सेक्शन में, इसके ऊपर क्लिक करके आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। टॉस होने के बाद कोई भी अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में कोई भी चेंज करेंगे, लास्ट मोमेंट ग्रैंड लीग की टीम में कोई रोटेशंस करनी पड़ेगी, सारी अपडेट टॉस के बाद टेलीग्राम पर आपको मिल जाएंगी, तो comment सेक्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। मैच की बात करते हैं भाई, पहले पिच रिपोर्ट पे चलते हैं, फिर आएंगे टीम सिलेक्शन पे। तो सबसे पहले वेन्यू की बात करें, रंगिरी डंबुला इंटरनेशनल स्टेडियम, डंबुला के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। अब देखो श्रीलंका का सरफेस है, ठीक है। अब श्रीलंका का सरफेस नॉर्मली कैसा होता है भैया, जो कि भैया यहाँ पे स्पिन गेंदबाजों को थोड़ी एक्स्ट्रा हेल्प करता है, मतलब पेस गेंदबाज यानी कि जो तेज गेंदबाज है उनके लिए शायद आपको कंडीशंस उतनी ज़्यादा फेवरेबल ना दिखे जितनी कि भाई यहाँ पे स्पिन इंपॉर्टेंट हो सकती है। सबसे पहली टिप आपको दे दी, ये ध्यान रखना, ठीक है। ओवरऑल बात करें विकेट जो रहेगा बैटर्स के लिए अच्छा हो सकता है और जेनुअनली बता दूं इस वेन्यू पे अच्छे रन हमें देखने को जरूर मिलते हैं। टोटल छः इंटरनेशनल T20 Match इस वेन्यू पे खेले गए, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग ने चार, सेकंड बैटिंग ने सिर्फ दो मैच विन करे। मतलब चेंजिंग यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्ट जरूर हो सकती है, तो जो भी टीम टॉस विन करेगी शायद अकॉर्डिंग टू स्टैट्स वो भाई पहले बल्लेबाजी का डिसीजन कर सकती है, क्योंकि फर्स्ट बैटिंग अब तक देखोगे ओवरऑल तो सेकंड बैटिंग कंपेरिजन में थोड़े ज़्यादा मैचेस विन करके गई है। स्पिन इंपॉर्टेंट है ये चीज़ बता सको, और श्रीलंका की जो टीम है वो अपना मेनली भैया स्पिन गेंदबाजों के बलबूते खेलेगी, चाहे वो वनिंदु हसरंगा की बात हो, दुनित वेलालागे की बात हो, महेश तीक्षणा की बात हो, इवन चरित असलंका भी आपको गेंदबाजी करते हुए दिख सकते हैं। जब जब स्पिन कंडीशंस होती है चरित असलंका हमेशा गेंदबाजी करते हैं, तो ध्यान रखिएगा श्रीलंका अपने स्पिन गेंदबाजी के बलबूते ही इस मैच में आपको खेलती हुई दिखेगी। न्यूजीलैंड की बात करें, इनके पास में भी दो क्वालिटी स्पिन गेंदबाज, जिनमें नाम आएगा भाई मिचेल सेंटनर का, दूसरा नाम आएगा यहाँ पे भैया इस सोडी का। तीसरा जो गेंदबाज इनका हो सकता है स्पिन में वो हो सकता है कौन भाई, गैलन फिलिप्स, जो कि रिसेंटली इंडिया के सामने टेस्ट मैच में बढ़िया स्पिन गेंदबाजी करके आए भाई, तो कॉन्फिडेंस भी थोड़ा सा हाई आपको जरूर दिखेगा। तो स्पिन इंपॉर्टेंट है, ये मान के चलिए। वेदर की बात करें, बढ़िया मौसम है, बारिश के उतने कोई खास चांस है नहीं। पिछले पाँच टी ट्वेंटी का एवरेज स्कोर एक सौ अस्सी है। देखो एक सौ अस्सी के हिसाब से तो टीम मत बनाइएगा, बाकी स्कोर बन जाए बहुत बढ़िया, क्योंकि अच्छा मैच देखने को मिलेगा। लेकिन सीधा सीधा आप अगर आप लोग एक सौ अस्सी के हिसाब से टीम बना के गए, रन बने मात्र डेढ़ सौ, तो भाई ये एक सौ एक सौ अस्सी वाला जो टीम सेक्शन है ना, ये आपका कतई वर्क नहीं करेगा। आप लोग मेरे अकॉर्डिंग जो एवरेज स्कोर है वो लगभग एक सौ साठ के आसपास, देखो दस पाँच रन ऊपर नीचे हो सकता है, एक सौ पचास भी रह जाएगा तो भी एक सौ साठ वाला टीम सिलेक्शन वर्क करेगा, एक सौ सत्तर एक सौ पिचहत्तर तक भी स्कोर चला जाएगा तो भी एक सौ साठ पैंसठ वाला जो टीम सिलेक्शन होगा ना, ये आपका वर्क कर जाएगा। तो एक सौ साठ मेरे हिसाब से एवरेज स्कोर है, बाकी पाँच सात दस रन ऊपर नीचे हो सकते हैं। टोटल विकेट की बात करें, पिछले पाँच टी ट्वेंटी पचपन विकेट गिरे, पच्चीस फास्ट ने और तीस यहाँ पे स्पिन ने निकाले, तो स्पिन आपको जरूर थोड़ा आगे देखने को मिलेगी। और श्रीलंका तो भाई मेन स्पिन पे खेलेगी, ये मैं आपको ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूँ। हेड टू हेड की बात कर लेते एक बारी, आठ मैच हुए पिछले पाँच साल दोनों टीम्स के बीच में, एक सिर्फ श्रीलंका ने विन करा, छः यहाँ पे न्यूजीलैंड ने विन करे। न्यूजीलैंड की टीम में बड़े प्लेयर्स नहीं है, मैं आपको ये पहले क्लियर कर चुका हूँ, तो ये मत मानिएगा कि न्यूजीलैंड यहाँ पे एक तरफा फेवरेट हो सकती है। देखो भले ही न्यूजीलैंड मैच को विन कर जाए, अच्छा खेलेंगे मैच विन करेंगे, कोई डाउट नहीं है, लेकिन उतने बड़े नाम से आपको नहीं दिखेंगे जो कि न्यूजीलैंड की टीम में हमें नॉर्मली देखने को मिलते हैं, बस ये ध्यान रखना, ठीक है। तो विकेट के बारे में आपको सिर्फ इतनी चीज़ें याद रखनी है। अभी चलते हैं टीम सेक्शन पे। विकेट कीपिंग सेक्शन में सबसे पहले कुशल मेंडिस एकमात्र आपके लिए सेफ ऑप्शन रहेंगे, जो कि ओपनिंग करेंगे श्रीलंकन टीम के लिए और काफ़ी बढ़िया प्लेयर। और Kusal Mendis second highest run getter है भाई इस वेन्यू की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, क्योंकि छः मैच हुए और श्रीलंका के सरफेस है, तो श्रीलंका के चाहे बल्लेबाज हो या फिर गेंदबाज, वही आपको वेन्यू पे अच्छी परफॉर्मेंस करते हुए दिखेंगे अगर मैं स्टैट्स के हिसाब से बात करूं तो। कुशल मेंडिस आपके लिए बिल्कुल सेफ ऑप्शन है, नहीं छोड़ के चलोगे, ओपनिंग बल्लेबाजी करेंगे, ठीक है। और लास्ट अगर मैं टी ट्वेंटी सीरीज़ की बात करूँ तो इनकी जो है वेस्ट इंडीज़ के साथ में हुई थी, जहाँ पे तीन मैच में भी वहाँ पे इन्होंने एक सौ तेरह रन करे थे, बढ़िया फॉर्म दिखाई थी। तो अच्छे प्लेयर है, इवन चाहो तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस पे ले सकते हो, जो कि आपके लिए ट्रम्प कार्ड ऑप्शन हो सकते हैं स्मॉल लीग की टीम में भी और भाई आपकी ग्रैंड लीग की टीम में भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। चांदीमल के चांस मुझे फिलहाल थोड़े कम दिख रहे हैं, बाकी अगर चांदीमल खेलेंगे तो मिडल में बल्लेबाजी करेंगे और श्रीलंकन कंडीशंस में नॉर्मली चांदीमल अच्छा करते हैं, क्योंकि अगर आप लोग लंका प्रीमियर लीग के भी स्टैट्स उठा के देखोगे दिनेश चांदीमल के, तो भाई आपको दिनेश चांदीमल के जो आंकड़े वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएंगे अगर मैं श्रीलंकन कंडीशंस में बात करूँ, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। तो दिनेश चांदीमल अगर खेलते तो मिडल में ट्रम्प कार्ड, लेकिन अभी सेफली हम जाएंगे सिर्फ यहाँ पे कुशल मेंडिस के साथ। एम हे की बात करें तो अभी मुझे इनके चांस नहीं दिख रहे हैं खेलने के, बाकी अगर खेलेंगे तो भाई किस प्रकार के प्लेयर है अभी कुछ कह नहीं सकते, लेकिन फिलहाल तो मैं ड्रॉप करके चल रहा हूँ। बाकी ओवरऑल अगर एक बार इनके मैचेस की बात करें तो लास्ट इन्होंने जो है द फोर्ड ट्रॉफी खेली थी, वहाँ पे चार मैच में बाईस ही रन थे, उतना कुछ खास फॉर्म नहीं दिखा पाए हैं। प्लंकेट दो हज़ार तेईस चौबीस के जो टूर्नामेंट था उसमें बढ़िया फॉर्म थी, पंद्रह मैच में पाँच सौ बासठ रन थे वहाँ पे, ठीक है। लेकिन भाई टी ट्वेंटी के लायक मुझे अभी उतने कुछ खास प्लेयर नहीं दिख रहे हैं, तो मैं एकमात्र यहाँ पे कुशल मेंडिस के साथ ही बैक करूंगा। Batting section Pathum Nissanka common है, चरित असलंका कॉमन है, यहाँ से कॉमन है भाई गैलन फिलिप्स। ये तीन प्लेयर आपके लिए कॉमन पिक्स है, मतलब सेफ ऑप्शन फिक्स प्लेयर आप लोग इनको कह सकते हो जो कि आपकी टीम में रहेंगे। पाथुम निशंका ओपनिंग बल्लेबाजी लंका प्रीमियर लीग यहीं पे खेली थी और लंका प्रीमियर लीग में भी पाथुम निशंका ने काफ़ी बढ़िया फॉर्म दिखाई थी, ठीक है। अभी रिसेंटली देखोगे तो इनकी जो फॉर्म रही है नॉर्मली वो भी काफ़ी बढ़िया रही है, क्योंकि श्रीलंका वेस्ट इंडीज़ के साथ ओडीआई खेली थी, उसमें भी एक ही मैच में मौका मिला था खेलने का, वहाँ पे भाई छप्पन रन की पारी खेली थी। टी ट्वेंटी सीरीज हुई थी वेस्ट इंडीज़ के साथ में, वहाँ पे तीन मैच में एक सौ चार रन करे, तो करंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया, ओपनिंग बल्लेबाजी, कैप्टन वाइस कैप्टन की सेफ ऑप्शन है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। चरित असलंका देखो जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाई स्पिन फेवरेबल कंडीशन हो सकती है यहाँ पे, और जब स्पिन फेवरेबल कंडीशंस होती है तो चरित असलंका गेंदबाजी ज़रूर करते हैं, ठीक है। अब इनको विकेट मिले ना मिले भाई वो एक अलग चीज़ है, लेकिन ये गेंदबाजी करने कम से कम दो तीन ओवर बीच में डालने ज़रूर आ सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। बल्लेबाजी बैकअप आपको पूरा मिल जाएगा, या तो सेकंड डाउन बल्लेबाजी करेंगे या करेंगे भाई फिर थर्ड डाउन, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और एक चीज़ बता दूँ, ट्रम्प कार्ड प्लेयर में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो अपनी ग्रैंड लीग की टीम में, खासकर स्मॉल लीग की टीम में थोड़ा सा रिस्की भी हो सकते हैं, ये ध्यान रखिए, ठीक है। रिसेंट जो वेस्ट इंडीज़ के साथ में श्रीलंका ने टी ट्वेंटी सीरीज खेली थी, दो मैच में बल्लेबाजी करी थी, अड़सठ रन करे थे, जिसमें गेंदबाजी में भी तीन विकेट निकाले थे। तो ध्यान रखिए जब जब स्पिन कंडीशंस होंगे चरित असलंका गेंदबाजी करने भी आ सकते हैं। गैलन फिलिप्स बल्लेबाजी बेस इंपॉर्टेंट है, इंडिया के सामने टेस्ट सीरीज में अभी अच्छी गेंदबाजी करवा के आए हैं, और भाई यहाँ पे भी अगर स्पिन देखने को मिलता है तो गैलन फिलिप्स भी आपको बीच में एक दो ओवर गेंदबाजी करते हुए शायद दिखे। बढ़िया प्लेयर है, तगड़े हार्ड हिटर प्लेयर है, लोअर ऑर्डर में आएंगे, फिनिशिंग का रोल प्ले करेंगे न्यूजीलैंड की टीम के लिए। और भाई बिल्कुल सेफ ऑप्शन है, ट्राई करना बनता है, नहीं छोड़ सकते ऐसे प्लेयर को। एक आध प्लेयर है जिनके पास में न्यूजीलैंड के पास में थोड़ा सा एक्सपीरियंस वाले अभी आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ से आपके लिए कॉमन पिक में कह सकते हो आप लोगों के लिए बेस्ट विकल्प है अगर मैं गैलन फिलिप्स की बात करूँगा, ठीक है। परफॉर्मेंस की बात कर लें, अभी रिसेंट जो T20worldcup इन्होंने खेला था, अगर कोई इंटरनेशनल टूर्नामेंट की मैं बात करूं जहाँ पे इन्होंने दो मैच में अट्ठावन रन करे थे, ठीक है। उसके बाद में मार्क चैपमैन पे स्टार मार लो भाई, टोटल आपके लिए यूनिक पिक है, टोटल आपके लिए ट्रम्प कार्ड ऑप्शन है, आपकी स्मॉल लीग की टीम के लिए भी और आपकी ग्रैंड लीग की टीम के लिए भी। अगर आप लोग रिस्क टेकर हो, रिस्क उठा सकते हो अपनी टीम में, मार्क चैपमैन के साथ में एज ए ट्रम्प जा सकते हो स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों जगह पे। इवन ये सजेस्ट करूँगा ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करके रिस्क उठा सकते हो। हो सकता है पहला मैच शायद ना चले, लेकिन किसी न किसी मैच में शायद आपके लिए अच्छा जरूर करके जाएंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग वन डाउन बल्लेबाजी कर सकते हैं। और देखो एक चीज़ बता दूं, ये उस लेवल का प्लेयर है जो चलेगा तो भाई तगड़े ही रन आएंगे, अदरवाइज ये अर्ली अपना विकेट भी थ्रो करके चला जाएगा, ये भी ध्यान रखिए। रिसेंट जो टी ट्वेंटी सीरीज थी वो सिर्फ इन्होंने T20worldcup ही खेला था, जहाँ पे एक ही मैच का मौका मिला था, चार रन करे थे, क्योंकि टी ट्वेंटी में खेलने का भाई इनको उतना ज़्यादा मौका मिलता नहीं है। जिम्बाब्वे जो टी टेन हुई थी अभी सितंबर में, वहाँ पे खेले थे सात मैच में एक सौ छत्तीस रन थे, तो वहाँ पे फिर भी थोड़ा ठीक ठाक फॉर्म थी। Differential player Kusal Perera differential one down बल्लेबाजी, तगड़े हार्ड हिटर प्लेयर हैं और दोनों प्लेयर ऐसे प्लेयर है भाई जो कि टोटल आपके लक बेस प्लेयर है, मतलब hit and miss type player है। चलेंगे आपको एक तरफा विन करवाएंगे, नहीं चलेंगे आप तो एक तरफा हरवाएंगे। अब डिपेंड आपके ऊपर करता है दोनों में से कौन से प्लेयर पे आप लोग रिस्क उठा के चल सकते हो। कुशल परेरा वन डाउन आएंगे, कुशल परेरा अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन वही चीज़ है कि भाई थोड़ा हिट एंड मिस टाइप वाले प्लेयर भी जाएंगे। और अभी रिसेंटली जो टी ट्वेंटी सीरीज हुई थी वेस्ट इंडीज़ के साथ, बढ़िया फॉर्म दिखाई थी, तीन मैच में पिचासी रन थे, एक मैच में पचपन करे थे, एक मैच में चौबीस, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद में हेनरी निकल्स अभी मैं प्रेफर नहीं करूँगा, बट जहाँ तक मुझे चांस दिख रहे हैं भाई ये शायद आपको ओपनिंग करते हुए भी दिखें। Will young की बात करें, ओपनिंग बल्लेबाजी करेंगे, ले सकते हो। Will young अभी इंडिया के सामने जो टेस्ट सीरीज हुई थी वहाँ पे भी नॉर्मल परफॉर्मेंस करती थी, बाकी ये फॉर्मेट अलग है, वो टेस्ट फॉर्मेट था, ये टी ट्वेंटी फॉर्मेट है, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान रखिए, चौंतीस परसेंट सिलेक्शन में डिफरेंशियली इनके साथ में बैक कर सकते हो न्यूजीलैंड की साइड से, जो कि आपको ओपनिंग बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। बात करें दोस्तों यहाँ पे अगर मैं Will young के स्टैट्स की, जो रिसेंट इन्होंने टी ट्वेंटी सीरीज खेली थी वो खेली थी ऑस्ट्रेलिया के सामने, जहाँ पे दो मैच में ये केवल उन्नीस ही रन कर पाए थे, उतनी बढ़िया फॉर्म नहीं थी। उससे पहले न्यूजीलैंड के साथ, न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान के साथ टी ट्वेंटी सीरीज खेली दो हज़ार चौबीस में, ठीक है, वहाँ पे भी दो मैच में सोलह थे। तो मतलब करंट जो फॉर्म है फिलहाल थोड़ा सा खराब चल रही है। अगर टी ट्वेंटी मैचेस के हिसाब से बात करें, टी ट्वेंटी ब्लास्ट खेले वहाँ पर भी छः मैच में केवल छप्पन थे, तो करंट फॉर्म थोड़ा सा खराब है, लेकिन रिस्क उठाओ तो रखिएगा, अदरवाइज छोड़ सकते हो। अब इसका फर्नांडो के चांस फिलहाल नहीं दिख रहे हैं। भानुका राजपक्षे अगर खेलेंगे नीचे आएंगे, ये भी total hit and miss type player है, टोटल आपके लक पे डिपेंड करेगा। रॉबिन्सन के फिलहाल मुझे उतने कोई खास चांस बनते हुए नहीं दिख रहे हैं, तो अभी मैं नहीं कह सकता कि भाई इनको टीम में बैक करना चाहिए नहीं करना चाहिए। बाकी ओवरऑल बता दूं, चार टी ट्वेंटी मैच खेल चुके इंटरनेशनल, जिसमें से तिरासी रन है, तो लेना चाहो ले सकते हो, चॉइस आपकी है, बाकी मैं अभी उतना प्रेफर करके नहीं चल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ से पातुम निशंका, चरित असलंका और गैलन फिलिप्स, तीन प्लेयर रखूंगा। Bat allrounder section Wanindu Hasaranga, Mitchell Santner, Dunith Wellalage, उसके बाद में आएंगे भाई कमिंदु मेंडिस, ठीक है। माइकल ब्रेसवेल अच्छे प्लेयर है, बल्लेबाजी बैकअप गेंदबाजी दोनों दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन मेन जो चीज़ है, ये जो चार प्लेयर ऊपर वाले, ये चार प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वनिंदु हसरंगा पूरे चार ओवर बल्लेबाजी बैकअप, कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट ऑप्शन। मिचेल सैंटनर गेंदबाजी पूरे चार over batting backup, captain vice captain की बढ़िया चॉइस, स्पिन कंडीशंस हैं और मिचेल सैंटनर स्पिन कंडीशंस में अच्छा करके जा सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। Dunith Wellalage total game changer player even suggest करूंगा अपनी ग्रैंड लीग की टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में रखो, चार ओवर पूरे करेंगे। बल्लेबाजी में अगर मौका मिलता है तो डेफिनेटली आपको बैटिंग बैकअप भी ये देखे जा सकते हैं, तो बढ़िया चॉइस है दुनित वेलालागे, ट्राई जरूर करिएगा। कमिंदु मेंडिस पे मुझे फिलहाल थोड़ा सा डाउट है, एक तो भाई देखो इनकी गेंदबाजी कट हो सकती है, दूसरा इनका बैटिंग ऑर्डर चेंज हो सकता है। बैटिंग ऑर्डर या तो टीम रखे तो सेकंड डाउन रख दे, या फिर रखे तो भाई फोर्थ डाउन भी रख दे। अब बैटिंग ऑर्डर में थोड़े कंफ्यूजन रहेंगे। बाकी इनकी गेंदबाजी में जहाँ तक मुझे लगता है तो शायद इनके ओवर तो ज़रूर कट होंगे। अगर मान लीजिए चरित असलंका गेंदबाजी करने आए तो कमिंदु मेंडिस के तो ओवर कट होंगे। बाकी ये प्रेफर करूँगा अगर रखो तो सिर्फ इनको एज ए नॉर्मल प्लेयर रखो, कैप्टन वाइस कैप्टन से थोड़ा सा दूर हटके। लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन की ये तभी आपके लिए एक डिफरेंशियल चॉइस हो सकते हैं जब अगर टीम इनको बैटिंग में थोड़ा सा ऊपर प्रमोट करे ये ध्यान रखिएगा बस, ठीक है। उसके बाद में माइकल ब्रेसवेल अच्छे प्लेयर हैं, गेंदबाजी कर सकते हैं, बट शायद गेंदबाजी उतनी ज़्यादा ना करें, स्पिन गेंदबाज है तो शायद इनका रोल रहेगा इस मैच में, क्योंकि स्पिन फेवरेबल कंडीशंस हो सकती है और स्पिन फेवरेबल कंडीशंस में विकेट मिले ना मिले लेकिन टीम यहाँ पे इनका यूज जरूर कर सकती है। ओवरऑल बात करें एमएलसी 2024 तीन मैच में चौदह रन थे, एक मैच में गेंदबाजी गेंदबाजी फिलहाल थोड़ा सा कम ही करते हैं। T20world cup ही खेले थे लास्ट जो इनका टी ट्वेंटी इंटरनेशनल टूर्नामेंट था वहाँ पे भी कुछ खास नहीं थे, ठीक है। रिस्क उठाओ तो ट्राई करिएगा। नीचे आओगे यहाँ पे सी विक्रमा सिंह के चांस मुझे नहीं दिख रहे। डी फॉक्सक्रॉफ्ट के साथ में शायद टीम थोड़ा सा यूनिक जा सकती है, लेकिन आपके लिए जाएंगे भाई ग्रैंडी की टीम है, स्मॉली की टीम है, मैं अभी डी फॉक्सक्रॉफ्ट को आपको प्रेफर नहीं करूंगा, ठीक है। टी ट्वेंटी बात कर लें, न्यूजीलैंड के सामने खेले थे, सॉरी पाकिस्तान के सामने खेले थे, तीन मैच में वहाँ पे इन्होंने अठहत्तर रन करे थे, ठीक है। गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी वहाँ पे इन्होंने नहीं करी थी, तो रिस्क टेक करो, बहुत बड़ा रिस्क उठाओ तो रखिएगा, अदरवाइज छोड़ दो फिलहाल, ठीक है। तो चार प्लेयर तो आपके लिए बिल्कुल कॉमन पिक्स है। Bowling section Matheesha Pathirana, Lockie Ferguson, यहाँ से भैया आपके पास में महेश तीक्षणा, तीन बिल्कुल कॉमन, तीनों ऐसे प्लेयर जो चार चार ओवर गेंदबाजी करेंगे और आपके लिए भाई विकेट टेकर गेंदबाज रहेंगे। सबसे पहले पथिराना की बात करें, देखो डेथ ओवर में गेंदबाजी डालेंगे, इनिशियली स्टार्ट कर सकते हैं श्रीलंकन टीम के लिए, और श्रीलंका पहले गेंदबाजी करेगी तो ट्रम्प कार्ड में कैप्टन वाइस कैप्टन जाएंगे, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बाकी अगर मैं पथिराना की ओवरऑल आंकड़ों की बात करूँ ना, तो पथिराना अब तक देखोगे अगर इनके टी ट्वेंटी इंटरनेशनल लेवल में पंद्रह मैच में तेईस विकेट है, ठीक है। लोकी फर्ग्यूसन है तो थोड़े से पिटाऊ गेंदबाज, क्योंकि पेस तो बढ़िया लेकिन भाई पेस के साथ में थोड़ा कंट्रोल भी होना चाहिए। पहले गेंदबाजी ये आपके लिए डिफरेंशियल हो जाएंगे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में न्यूजीलैंड की टीम की साइड से। लोकी फर्ग्यूसन के आंकड़ों की बात करें टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में बयालीस मैच है और इनके नाम टोटल आपको इकसठ विकेट देखने को मिलेंगे, ठीक है। तीक्षणा तो भाई कॉमन पिक है क्योंकि स्पिन गेंदबाजी में चार ओवर और देखो श्रीलंकन टीम के लिए पावर प्ले में भी गेंदबाजी करने आएंगे, ये भी ध्यान रखिए, ठीक है। तो वहाँ पर भी विकेट निकाल सकते हैं, तो गेम चेंजर प्लेयर आपकी ग्रैंड लीग की टीम है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का। नहीं चाहेंगे सोडी आपके पास में बढ़िया विकल्प है, सिलेक्शन कम है, ट्राई कर सकते हो, डिफरेंशियल चॉइस में काम आ सकते हैं। लेग स्पिन गेंदबाजी करेंगे, दुनिया उतना ट्राई नहीं करेगी भाई, बट अच्छे प्लेयर है, अच्छे गेंदबाज आपको मिल जाएंगे ट्राई करने को कम सिलेक्शन में, तो इनके साथ जा सकते हो। जेफरी वेंडरसे के चांस नहीं थे दिखते, जैकब डफी को ट्राई करो तो पहले गेंदबाजी करें न्यूजीलैंड तब ट्राई करिएगा, अच्छे गेंदबाज है, डेथ में गेंदबाजी मिलेगी तो वहाँ पे आपको विकेट निकाल के जरूर दे सकते हैं। चौदह मैच है, ग्यारह विकेट इनके नाम है, ठीक है। नीचे आएंगे असिता फर्नांडो खेल सकते हैं या फिर भैया बिनूरा फर्नांडो, दोनों में से किसी एक की जगह बनेगी और जो भी खेलेगा फिर डेथ में काम आएगा, अदरवाइज छोड़ के चलना। यहाँ से फिलहाल मैं थिक्सना के साथ में जाऊंगा। अब अगर आपको देखो इस सोडी चाहिए ना तो आपको यहाँ से या तो मेंडिस को ड्रॉप करके रिस्क उठाओ या फिर बैटिंग सेक्शन से तो मुझे नहीं लगता कोई प्लेयर आपके लिए उतना रिस्क उठा सकते हो भाई ड्रॉप करके, ठीक है। तो एक ही प्लेयर ड्रॉप करके रिस्क उठा सकते हो। बाकी अभी मेरी ग्यारह प्लेयर की जो टीम है वो बन चुकी है, जो कि मैं एक बार आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में फिलहाल ग्यारह प्लेयर्स आ चुके हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें सेफ ऑप्शन वनिंदु असलंका आपके लिए रहेंगे, यहाँ से रहेंगे भाई पथुम निशंका, चरित असलंका ट्राई कर सकते हो, ठीक है, मथीशा पाथीराना ट्राई कर सकते हो। ये चार विकल्प जो आपके लिए सेफ है, सिर्फ श्रीलंकन प्लेयर्स के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। अगर बात करें थोड़ा सा यूनिक जाने की, तो आपके पास में कुशल मेंडिस, गैलन फिलिप्स बढ़िया विकल्प है, मिचेल सैंटनर को ट्राई कर सकते हो, या फिर ट्राई कर सकते हो यहाँ से आप लोग भाई महेश तीक्ष्णा को, ठीक है। ये चार प्लेयर आपके लिए trump card option captaincy vice captaincy की। अब सेफली जाओगे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में ट्रंप जाओगे, चॉइस आपकी, मैंने आपको सारी चीज़ें कवर कर दी। ये 11 प्लेयर की डेमो टीम है, ठीक है। इसमें कोई भी चेंज आफ्टर टॉस करना पड़ सकता है, अगर कोई भी चेंज करूंगा Telegram Channel पर फाइनल टीम अपडेट कर दूंगा। comment सेक्शन में लिंक है दोस्तों, ज्वाइन कर लेना। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, पसंद आया तो भाई वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लीजिएगा। आने वाले किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करने। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।